Welcome back to the channel Srishti Study Point. और अब हम देखेंगे इस वीडियो में उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती के जो इस समय री एग्ज़ाम चल रहा है उसकी सेकंड शिफ्ट का, यानी कि तेईस अगस्त की सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर को की जो कोशिश करूँगी कि आपको सटीक आंसर दे पाऊँ। और यहाँ पर हम जो हैं वो जीएस और हिंदी ये दो पोर्शन को सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले जीएस के क्वेश्चन जो कि फिफ्टी एट्थ नंबर पर है पहला क्वेश्चन, तो उसको देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये ये देखिए ये है पहला क्वेश्चन यहाँ पर, और इस क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें लिखा है कि यू डी एच आर मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा का कौन सा अनुच्छेद उत्पीड़न से शरण लेने के अधिकार की गारंटी देता है? तो ये है अनुच्छेद चौदह। इस इसका बी ऑप्शन है, ठीक है। फिफ्टी नाइन है एन पी ए का पूर्ण रूप पूछा है, तो एन पी ए का जो है पूर्ण रूप है, अगर जो आपको जैसे इंग्लिश में देख लिया करिए अगर फुल फॉर्म जो है, तो इसका ए ऑप्शन है गैर निष्पादित परिसंपत्तियां या non performing assets, A option है फिफ्टी नाइन का। और इसका सिक्सटी है कि उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में शेरा नृत्य मनाया जाता है, तो ये ललितपुर में मनाया जाता है। अगला है सिक्सटी वन, सिक्सटी वन में है व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो ये है नागरिक और सैन्य दोनों उद्देश्यों के लिए सभी परमाणु विस्फोटों पर प्रतिबंध, डी ऑप्शन है। सिक्सटी टू अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र की उपलब्धियों के लिए दिया जाता है, तो ए ऑप्शन है इसका खेल के क्षेत्र में। तिरसठ है इंडिया विंस फ्रीडम किसकी आत्मकथा है, तो इसका आंसर है डी अब्दुल अबुल कलाम आज़ाद। इसका चौंसठवा है कि दो हज़ार सोलह में जब विमुद्रीकरण हुआ था नोटबंदी, तो आरबीआई को कितने प्रतिशत पाँच सौ के और हज़ार के नोट जो है वो प्राप्त हुए थे, तो इसका ए ऑप्शन है ninety eight point nine six percent. फिर पैंसठवा है उन्नीस सौ तिरानवे में मानव अधिकारों पर विश्व सम्मेलन ने वियना घोषणा को अपनाया था, सी ऑप्शन है इसका। इसके बाद छियासठवां है किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने लोकसभा और राज्य राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण बनाया था, तो इसका छियासठ का उत्तर जो है वो सेवेंटी नाइन्थ संविधान संशोधन है, यानी कि उनासीवा संविधान संशोधन, ठीक है, डी ऑप्शन है इसका। सिक्सटी सेवन लोकटक झील के बारे में पूछा ये किस राज्य में है, तो इसका उत्तर बी है मणिपुर में है ये। इसके बाद आ जाते हैं सिक्सटी एट पर, प्रस्तावना में राष्ट्र की एकता और अखंडता के शब्दों का उल्लेख किस मौलिक सिद्धांत को बढ़ावा देता है, तो ये संप्रभुता को बढ़ावा देता है, डी ऑप्शन इसका सही है। सिक्सटी एट। सिक्सटी नाइन यहाँ पर आ जाता है कि एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो इंटरनेट के माध्यम से आने वाले सभी डेटा को फिल्टर करता है, तो इसका उत्तर है यहाँ पर फायरवॉल, ठीक है, डी ऑप्शन है इसका। फिर सत्तरवां है यहाँ पर दर्शकों के साथ संवाद करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के रण रणनीतिक उपयोग, यानी कि अपने मतलब के लिए ये कौन से शब्द के लिए है? तो ये यहाँ पर है सामाजिक माध्यम विपणन या बाजारीकरण, सोशल मीडिया मार्केटिंग जिसे इंग्लिश में कहते हैं, ए ऑप्शन है इसका। इकहत्तरवां है भूटान की राजधानी, बहुत सरल क्वेश्चन था, थिम्बू है वो भूटान की राजधानी, सी ऑप्शन है इसका। बहत्तरवां है भारत का सबसे लंबा नदी पुल, वो है भूपेन हजारिका सेतु, डी ऑप्शन है इसका। इसके बाद है तिहत्तरवां, सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना जो है वो कब लागू की थी? तो इसका उत्तर है यहाँ पर अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे, बी ऑप्शन। इसके बाद है यहाँ पर चौहत्तरवां, चौहत्तरवां है भारत और वियतनाम के बीच साझेदारी से उनके क्षेत्रीय सुरक्षा परिदृश्य में किस प्रकार का परिवर्तन आएगा? तो इसके अंतर्गत है ये रक्षा और सहयोग और समुद्री सुरक्षा बढ़ाकर, सी ऑप्शन इसके अंतर्गत है। इसके बाद यहाँ पर है पचहत्तरवां क्वेश्चन, पचहत्तरवां है जून 2024 में लोकसभा के विपक्ष के नेता राहुल गांधी हैं, ए ऑप्शन है। तुगलक नामक की पुस्तक किसकी है? तो ए ऑप्शन है अमीर खुसरो की पुस्तक है। इसके बाद यहाँ पर है अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी क्या करती है? तो ये जो है अक्षय यानी कि नवीनीकरण ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देती है, ए ऑप्शन इसके अंतर्गत है। फिर अठहत्तरवां है वैश्विक आतंकवाद विरोधी प्रयासों के समन्वय के लिए किस संगठन को जिम्मेदार माना जाता है? U N C C T, D option होगा इसके अंतर्गत, ठीक है, U N C C T, इसको याद रखिएगा यहाँ पर, ये इसका आंसर होगा, इंटरपोल मत करके आइएगा। इसके बाद है आ, करके आए होंगे, इंटरपोल नहीं करके आए होंगे क्योंकि ये तो पेपर हो गया। अगर इससे रिलेटेड और क्वेश्चन आता है तो आगे वाले एग्जाम के लिए जो बच्चे परीक्षा देंगे उनके लिए यहाँ पर मैं बता रही हूँ। दुग्ध उत्पादन और ब्रेड आदि आवश्यक वस्तुओं पर जीएसटी दर क्या है? तो वो है पाँच प्रतिशत, ए ऑप्शन। चंद्रमा पर नासा के मानवयुक्त लैंडिंग मिशन को क्या नाम दिया गया, जो चौबीस पच्चीस तक होने की संभावना है? तो इसको नाम दिया था आर्टेमिस, इसका डी ऑप्शन है। इसके बाद है यहाँ पर इक्यासीवा अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोग रिएक्टर प्रायोगिक रिएक्टर परियोजना का उद्देश्य निम्नलिखित की व्यवहार्यता प्रदर्शित करना है। तो ये है बड़े पैमाने पर और कार्बन मुक्त स्रोत के रूप में संलयन ऊर्जा, बी ऑप्शन इक्यासी का। इसके बाद बयासी पे आते हैं, चौदह सितंबर किस रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में, ए ऑप्शन। फिर है तिरासीवा क्वेश्चन, भारत जो भारत माला परियोजना परियोजना वो किससे संबंधित है? तो वो सड़क मार्ग, पूरे भारत के जो पूरा किनारे से है सड़क मार्ग बनाने से रिलेटेड है, ए ऑप्शन है तिरासी का। और चौरासी है ये भारत में प्रकाश का त्यौहार कौन सा होता है? तो दिवाली होता है, बी ऑप्शन है। इसके बाद पिचासी है भारत भारतीय जीएसटी में निम्नलिखित में से किस प्रकार का कर प्रस्तुत किया जाता है? तो वो सेवा कर है, ठीक है, बी ऑप्शन होगा इसका। इसका छियासीवा है कि सबसे पहले बुनियादी शिक्षा का विचार किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने दिया था, ए ऑप्शन होगा।
सतासीवा है, बीस इक्कीस में कौन सा राज्य मसालों के लिए प्रमुख उत, प्रमुख उत्पादक था? तो मध्य प्रदेश था, ए ऑप्शन, ठीक है। इसके बाद अट्ठासीवा है, प्रथम life time disturbing the peace award, शांति भंग का आजीवन पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये सलमान रुश्दी को, ए ऑप्शन है। 89 है, सबसे कम लिंगानुपात वाला भारतीय राज्य हरियाणा। मैंने कहा था कि 2011 की जनगणना जरूर पढ़ लेना, हरियाणा है और सबसे ज़्यादा वाला केरल है। इसके बाद नब्बेवा जो जनसंख्या है, जनसंख्या का घनत्व कैसे नापते हैं? तो ये D equal to N upon S ऐसे नापते हैं, ठीक है। सी ऑप्शन इसका होगा नब्बे का। इसके बाद आ जाते हैं इक्यानवे पे। इक्यानवेवा क्वेश्चन है कि बायोमेट्रिक प्रौद्योगिकी का एकीकरण भारत के आंतरिक सुरक्षा ढांचे को कैसे बढ़ाता है? तो पहचान और सत्यापित सत्यापन प्रक्रियाओं में सुधार करके, डी ऑप्शन है इसका इक्यानवे का। बानवे में आते हैं उन्नीस सौ अट्ठानवे का बारदोली जो सब सत्याग्रह था उसका नेतृत्व किसने किया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, बी ऑप्शन है इसका। इसके बाद तिरानवेवा है 2021 में इंस्टाग्राम को इंटरनेट पर दुनिया भर में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में इसका कौन सा स्थान रहा, ये पूछा है, ठीक है। तो इसका जो है चौथा स्थान रहा, ठीक है, चौथा स्थान था इंस्टाग्राम का। इसके बाद है यहाँ पर डी ऑप्शन है ये। इसके बाद चौरानवे है, चीन ने तिब्बत पर आक्रमण कब किया था? 1950 में किया था, बी ऑप्शन। पिचानवे है, निम्नलिखित में से किस जीव का जल प्रदूषण का जैव संकेतक माना जाता है? किस जीव को जल प्रदूषक का? तो जेबरा, मेढक, शेर ये तो है ही नहीं जल में, कि नहीं मेढक है, इसका आंसर मेढक है, ठीक है, मेढक है, केचुआ, ये तीनों नहीं है, ठीक है, तो सी ऑप्शन है इसका। इसके बाद है यहाँ पर छियानवेवा, ये आ गए रीजनिंग के सवाल, ठीक है। तो पचानवे तक जो थे वो आपके जीएस के क्वेश्चन थे। अब चलते हैं हिंदी पे जो 114 से स्टार्ट है, ठीक है। तो 114 से हिंदी के क्वेश्चन है, 114 ही आ गए। इसमें सबसे पहले कविता दी है और ये सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता, प्रसिद्ध कविता, इससे रिलेटेड भी इसमें क्वेश्चन है। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, वही खूब लड़ी मर्द, वही बुंदेले हर बोलो के मुँह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। ये हम बचपन से सुनते चले आ रहे हैं, ये इन्होंने दी है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। कवि कवित्री की अधिकांश रचनाएं देशभक्तिपूर्ण है, सी ऑप्शन है। इसके बाद है खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, मर्दानी शब्द किसके लिए था? तो वीरांगना के लिए था, ए ऑप्शन है इसका। फिर उसके बाद है यहाँ पर उक्त पद्यांश का सही शीर्षक क्या होगा? तो झांसी की रानी होगा, ए ऑप्शन इसका ठीक है। इसके बाद इस कविता में कवित्री का नाम क्या है? अभी आपने ऊपर पढ़ा, सुभद्रा कुमारी चौहान, बी ऑप्शन है। इस कविता में प्रयोग किया गया रस कौन सा है? तो इसके अनुसार डी ऑप्शन होगा, ठीक है, वीर रस है ये 118। इस, इसमें फिर होगा ये जो कविता दी थी उससे रिलेटेड क्वेश्चन खत्म। अब नॉर्मल आ गए। विदुर का स्त्रीलिंग होता है विधवा, विधवा होता है, ठीक है। विदुर का विदुर पुरुष होता है जिसकी पत्नी मर गई हो। इसके बाद तुम कब आओगे, उचित विराम का प्रयोग, तुम कब आओगे तो आपको प्रश्नवाचक है ये, तो प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा, बी ऑप्शन होगा। उन्नीस सौ सतासी में मगध कविता जो है मगध नाम से के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया? तो श्रीकांत वर्मा को, बी ऑप्शन। इसके बाद एक सौ बाईसवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से शब्द विशेषण कौन सा है, इसमें कौन सा शब्द जो है वो विशेषण है? तो निपट जो है वो शब्द विशेषण है। अव्यय के कितने भेद होते हैं? तो चार भेद होते हैं अव्यय के, बी ऑप्शन है। ऋण वर्ण का उच्चारण कहाँ से किया जाता है? ऋण, तो ऋण का जो है मूर्धा, डी ऑप्शन होगा 124 का, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं 125वें पे, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। इस युक्ति में प्रयुक्त धर्म जो है उसका क्या अर्थ है? तो उसका अर्थ है गुण, बी ऑप्शन है। कानन का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ये क्वेश्चन इसमें सबको नंबर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि वन और अरण्य ये दोनों कानन के ही पर्यायवाची हैं, इसलिए यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि सबको नंबर मिलना चाहिए। इसके बाद कृता, कृताकृत में कौन सा समास है? तो कर्मधारय समास है, इसमें सी ऑप्शन है। 128 21 वाक्य में कृतवाच्य का प्रयोग किया गया है, तो मोहन पुस्तक पढ़ रहा है, ये कृतवाच्य है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग है? तो बोल के देख लीजिए आपको, तो आहार खाता हूँ ये पुल्लिंग में आ गया, और सब आप फीमेल की तरह बोलेंगे, चाहत होती है, रंगत होती है, मेहनत कर, करती है, मेहनत होती है, तो ये फीमेल में, तो आहार इसका होगा डी ऑप्शन। मा, माघ फागुन में पड़ने वाली ऋतु क्या होती है? ठंड होती है, जिसे शिशिर कहते हैं हम लोग, बहुत ज़्यादा ठंड होती है, ए ऑप्शन है इसका। अभिज्ञ माने होता है ज्ञानी, जो बहुत जानकार होता है, अनभिज्ञ माने जिसे ज्ञान नहीं होता, अभिज्ञ का अपोजिट ज्ञान अनभिज्ञ होता है, तो अभिज्ञ का अर्थ पूछा है यहाँ पर, तो जानकार होगा, बी ऑप्शन है। चीफ की दावत, चीफ की दावत इस कहानी के रचनाकार जो है वो भीष्म साहनी है, सी ऑप्शन है। निम्नलिखित में कौन सा अर्ध विराम है? तो अर्ध विराम ये होता है डॉट और नीचे कॉमा, बी ऑप्शन होगा इसका। इति ईति का जो सही वो है वो इसका पूरा बताना है, विकल्प का अर्थ सही क्या है। तो आपको मैं बताऊं कि इति माने होता है किसी चीज़ की समाप्ति और ईति माने बाधा, तो ए हो जाएगा इसका ऑप्शन। इति तो आप जानते होंगे समाप्ति, इति श्री ऐसे बोलते हैं, तो आपको अपने आप समाप्ति कहीं पे नहीं लिखा है। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य इसमें से कौन सा है? तो इसमें होगा मैं गाने का अभ्यास करता हूँ, बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। 136 है अभय और उभय, उभय माने होता है दोनों बार, दोनों उभय लिंगी पढ़े आपने, तो दोनों और अभय माने निर्भय, तो ए ऑप्शन इसका होगा, ठीक है।
एक सौ छत्तीस का अभय और उभय वाले का, निर्भय और दोनों वाला। अंधेर नगरी का क्या अर्थ होता है? अंधेर नगरी का होता है जहाँ अन्याय की जगह हो वही अंधेर नगरी होती है। अंधेर नगरी और चौपट राजा, तो बी ऑप्शन है इसका। कांति और क्लांति शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? तो कांति का मतलब होता है चमक और क्लांति का मतलब होता है थकावट, तो बी ऑप्शन इसका ठीक होगा। आधि और व्याधि में आधि का अर्थ पूछा है, तो आधि का अर्थ होता है मानसिक कष्ट और व्याधि माने होता है रोग, तो आधि का होता है मानसिक कष्ट, यही पूछा है यहाँ पर, तो ए ऑप्शन इसका ठीक होगा। ता जो है वो कहाँ से बोला जाता है? ता था दा, तो देखिए के टी एम दो करके पूछा है, तो ता बोलेगा दंत से, तो बी ऑप्शन इसका ठीक होगा। वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है, तो इसमें आ, आ, लाचार क्यों है? अंधा है, तो कारणवाचक है ये, कारणवाचक, कारण है ना, अंधा है इसीलिए लाचार है, तो डी ऑप्शन होगा एक सौ इकतालीस का कारणवाचक। एक सौ बयालीस है बिन पग चले बिनु काना, ये है पूरा इसमें, तो इसमें विभावना अलंकार है, ठीक है, एक सौ बयालीस में विभावना। एक सौ तैंतालीस है किस क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है? सबको पता है, जब साहित्य के क्वेश्चन हिंदी के चल रहे हैं तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। दवाई, दवाई का जो है बहुवचन पूछा है, तो बड़ी ई की मात्रा छोटी में बदल जाएगी और बदल जाती तो बड़ी ई भी छोटी में बदल जाएगी, तो दवाइयाँ होगा ये, ठीक है, बी ऑप्शन इसका ठीक है। वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं, सी ऑप्शन होगा। अंगारे बरसना का मतलब होता है कड़ी धूप होना, जब बहुत तेज़ धूप होती है तब कहते हैं अंगारे बरस रहे हैं, तो ए ऑप्शन इसका ठीक होगा एक सौ छियालीस का। और एक सौ सैंतालीस है घर का रहस्य जानने वाला बड़ा घातक होता है, तो ये है घर का भेदी लंका ढाए, ठीक है, ये लोकोक्ति अर्थ दिया था, लोकोक्ति पूछी थी, तो बी ऑप्शन होगा एक सौ सैंतालीस का। एक सौ अड़तालीस है निम्नलिखित में से विशेषण कौन है? तो सुंदर विशेषण है, ये तो बहुत सरल था, ठीक है, एक विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं, तो सुंदर जो है सी ऑप्शन एक सौ अड़तालीस का है। फिर एक सौ उनचास जो है मुझे बारिश में भीगना पसंद नहीं है, तो मैं हो गया उत्तम पुरुष और इसे प्रथम पुरुष भी कहेंगे, तो ये सी इसका ऑप्शन होगा, ठीक है, उत्तम और प्रथम दोनों। एक सौ पचास है निर्वासित में प्रत्यय कौन सा? निर्वासित इत, इत जो है प्रत्यय है जो पीछे लगता है, निर्वास में इत लगा दो तो निर्वासित हो जाएगा, तो ए ऑप्शन एक सौ पचास का। तो मैंने आपको यहाँ पर जीएस और हिंदी दोनों के टोटल क्वेश्चन बताएं, कोशिश की आंसर बिल्कुल सही बताने की। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पुलिस भर्ती से जो भी आगे परीक्षा होंगी उससे रिलेटेड सारे पेपर्स की हिंदी और जीएस जो है मैं सॉल्व करके चैनल पर अपलोड करती रहूँगी। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।